Hello friends, very very good morning. कैसे हो आप सब? और बज रहे हैं सुबह के ठीक साढ़े पाँच और आज है सैटरडे, तो मौसम जो है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो रहा है। तो और वैसे ना सुबह शाम को ही जो है ना, रोज़ शाम को मौसम जो है ना बिल्कुल चेंज हो जाता है। सुबह धूप रहती है थोड़ी थोड़ी और शाम को बिल्कुल मौसम चेंज हो, हो जाता है। यहाँ पर जो है वैसे मैंने कूलर निकाल लिया है, बट ये है कि ना कूलर मैंने हम चला नहीं रहे हैं क्योंकि ठंड लगती है पंखे की हवा में भी। और रोज़ शाम को ही मौसम बिल्कुल चेंज हो जाता है। लग ही नहीं रहा है कि हाँ अप्रैल में जो है ना वैसे इतनी गर्मी हो जाती है कि सबके जो एसी एसी जो है ना वो शुरू हो जाती हैं। बट अब मई भी आ ही गई है तो बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगती है, शाम के टाइम ठंडा मौसम हो जाता है। और यहाँ पर ना मेरा मुझे पता है साइकिल चलानी आती है, तो बहुत मन करता है कि कभी साइकिल चलाओ, बट किसकी चलाओ पता नहीं। यहाँ पर ना एक्सरसाइज वाली मशीन थी, मतलब साइकिल वाली, तो उसी पे बैठ के मैंने ऐसी पैर मार लिए। और अभी मैं जा ही रही थी तो देखा कि युवान उठा हुआ है। अच्छा, आज जो है ना मैं क्यों जल्दी उठी हूँ ये मैं आपको बता देती हूँ। वैसे मेरा कोई इरादा नहीं था सुबह जल्दी उठने का। आज आज सैटरडे है, आरना की छुट्टी है, तो सोचा कि चलो रोज़ पाँच बजे ही उठ रही हूँ, तो आज सोचा कि मैं थोड़ा सा दो घंटा एक्स्ट्रा मैं सो जाती हूँ, सात बजे उठूँगी। बट ऐसा नहीं हुआ, कल कुछ ऐसा हुआ तो उसकी वजह से जो है ना आज मैंने आज जो है ना मैं जल्दी उठी हूँ, नहीं तो आज मैं अपना सात बजे उठती। युवान उठ गया है क्योंकि तभी मैं सो के उठती हूँ ना तभी वो भी उठ जाता है। उसको लग, मतलब एक खुशबू आ जाती है बच्चों को माँ की कि हाँ माँ नहीं है, या फिर ऐसे कोई हाथ आँख खुलती है तब वो भी देख लेता है कि हाँ यहाँ पर है नहीं, तो वो उठ जाता है। और बच्चे जब पहचानने लग जाते हैं ना तो बहुत सी चीज़ें जो है ना उनको समझ में आने लग जाती है। अच्छा, अभी जो है ना दूध कल का था तो दूध मतलब एक दिन पहले ही मंगवा लेते हैं और उसको बस मैं अभी उबालने के लिए जाती हूँ। और सामान आया हुआ है ओटीपी से। अच्छा, जो मैंने आपको बताया था ना कि रात कल ऐसा क्या हुआ था कि आज जो है मुझे जल्दी उठना पड़ा, वजह थी ये हमारा जो ग्रोसरी आता है ना सुबह सुबह, जो कुछ सामान जो हम मंगवाते हैं रात को ऑर्डर करते हैं सुबह आता है, तो वजह थी ये हमारे ओटीपी का जो कि सामान कल मंगवाया था। क्या हुआ कि ना कल सामान आरना को कल स्कूल में मतलब कुछ चीज़ें लेकर जानी थी जो कि हमने मंगवाया कि ताकि आरना को जो है ना हम दे देंगे, है ना। क्यों फ्राइडे का दिन ऐसा होता है कि थोड़ा सा ना स्पेशली वाला खाना जो अच्छा सा हो, फ्रूट्स वाला, हेल्दी वाला, वही वाला लेकर जाना होता है फ्राइडे को। बट हमने कल मंगवाया और वो जो आ, वैसे सामान आया था, बट क्या हुआ कि ना हमें वो डिलीवर नहीं हुआ। और जिसको हमने फ़ोन जो सामान लेकर आते हैं ना, हमने उसको फ़ोन किया तो उन्होंने बोला कि हमने तो डिलीवर कर दिया, उन्होंने स्क्रीनशॉट वगैरह सब भेजा, बट क्या हुआ ना कि सुबह सुबह ही जो है ना सामान को मतलब सामान जो है ना चोरी हो गया। सोचो कि सुबह सुबह और ऐसा नहीं है कि हाँ हमारे वाले फ्लोर पे कोई नहीं उठता है, सब उठते हैं। हमारे मतलब एक भाभी है, उनका गेट ही सुबह सुबह खुल जाता है, उनकी जो मेड है वो सुबह सुबह ही आ जाती हैं। फिर भी हमारे जो बराबर है वो भी उनका सुबह सुबह गेट खुल जाता है। मतलब सोचो कितनी हिम्मत होती है लोगों की कि ऐसे काम कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा गुस्सा है कि आरना को ना मतलब उसको मुझे क्या ही बोलूँ, मतलब ऐसे ही उसको भेजना पड़ा और जल्दी जल्दी को सम बनाया उसके लिए कुछ भी, फिर भेजना पड़ा उसको, नहीं तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रही थी। मतलब मुझे समझ नहीं आया कि कौन कैसे ऐसी हरकतें कर सकता है। खैर भगवान देख रहा है, हम मैं कुछ नहीं कर सकती। हाँ ये है कि आगे के लिए थोड़ा सा सतर्क ज़रूर रहूँगी कि हाँ अब पता चल गया कि ऐसी भी हरकतें जो है ना यहाँ पर होने लग गई है। पहले ऐसा कुछ नहीं था, फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है तो फर्स्ट टाइम तो चलो कोई बात नहीं, हो गया। आ, पर हाँ ये है कि सबक मिल गया, आगे के लिए जो है ना मैं तैयार रहूँगी कि हाँ भाई ऐसा कुछ हो तो क्या करना चाहिए। तो अभी जो है ना इस वाले बालकनी की मैं कर रही थोड़ी सी धुलाई, और यहाँ पर ना पौधे थोड़े ज़्यादा ही है तो उसकी वजह से जो है ना मुझे एक दिन छोड़ के एक दिन ही करना पड़ता है, क्योंकि सारे पौधों को हटाकर तब सफाई करनी होती है और इतना टाइम जो है ना मेरे पास होता नहीं है। अच्छा अभी आरना भी उठ चुकी है, युवान तो मेरे साथ ही उठ जाता है, तो वो उठ जाता है ना तो मैं थोड़ा सा उसको फीड करवा कर और वो खेलता रहता है, तो मैं अपने इस काम जो है ना वो मैं कर लेती हूँ। अच्छा आप सबके कमेंट भी आते हैं कि दीदी आप अकेले कैसे कर लेते हो, बस हो जाता है, ऐसा कोई वो नहीं है, मन में पॉजिटिव ही मैं रखती हूँ, उसकी वजह से जो है मैं सारे काम मैनेज करके चल लेती हूँ। अब तो युवान भी हो गया, मतलब दो दो बच्चों के साथ घर भी संभाल लो और सारे काम भी हो जाती है अपनी। अच्छा तो अभी पोंछा वगैरह सब हो गया है, नाश्ता जो है अभी मैंने करा नहीं है, नहाने के लिए चली गई थी। और आज मैंने साड़ी डाली है। आज मैंने टास्क लिया है कि जो साड़ी जो है ना मैं 10 से 15 मिनट नहीं डालूंगी, मैं पूरे दिन डाल के रखूँगी, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि साड़ी जो है ना आधा डाल लेती हूँ, कभी जैसे कहीं जाना पड़ जाए बाहर तो पूरे दिन साड़ी जो है ना हो मतलब हम कैरी कर सकें, इसलिए। तो अभी मैं क्रीम वगैरह जो भी मैं लगाती हूँ अपना डेली की क्रीम जो लगाती हूँ वही मैं यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद फिर जाते हैं अपना नाश्ता वगैरह बनाते हैं। और नाश्ता जो है ना थोड़ा सिंपल ही करूँगी, क्योंकि आ, क्या कहते हैं जो हम लंच जो है ना थोड़ा जल्दी ही बना के मैं हम जल्दी खाना स्टार्ट कर दिया है। और आज वो भी है, सैटरडे भी है, तो आराम से अपना जो है ना कोई जल्दबाजी नहीं रहेगी, आराम से अपना खाएंगे। और इसको देखो, ये हमारे घर में मैंने सब नहा लिए हैं। अच्छा अच्छा लगता है सुबह सुबह जब सारा काम से फ्री हो जाओ, पूजा हो जाती है। और अभी मैं क्या सोच रही हूँ कि ना मैं <clears throat> मैं सोच रही हूँ कि सुबह उठते ही जो है ना मैं पूजा कर लिया करूँ, मतलब नहा कर और काम करूँ बाद में। अभी मैंने सोचा है, बट मैं सोचती हूँ कि नहीं आना को कहीं देर ना हो जाए, इसलिए। और मुझे अभी किचन की भी सफाई करनी है, डीप क्लीनिंग करनी है, तो उसका भी नंबर नहीं आ पा रहा है। और करूँगी फ्रिज का भी, फ्रिज भी थोड़ा सा गंदा सा भी हो गया है, गंदा तो नहीं हुआ है मतलब मैसी सा हो गया है। हम कोई सामान निकालते हैं ना जल्दी जल्दी में सामान रखते हैं तो उसकी वजह से थोड़ा सा ना मैसी सा हो गया है, तो उसको भी मुझे ठीक करना है। अच्छा, अभी मैं जा रही हूँ, मैं अपनी फ्रेंड के घर गई थी तो बे बेसमेंट से ही जाती हूँ क्योंकि ऊपर जो है ना एक तो आ, क्या कहते हैं थोड़ी सी धूप भी थी और फिर मैंने सोचा चलो नीचे से चलती हूँ आराम से अपना छाए छाए में चलेंगे। और आना कह रही थी मम्मा मुझे फ़ोन दो।
ये मैंने ना ये ना आ, युवान के लिए मंगवाया था, इसके पापा ने ऑर्डर किया, पता नहीं कब किया और आज आया ना, आज आया, बहुत क्यूट लग रहा है ना, अच्छा लगा क्योंकि वो आजकल ना मुंह में बहुत ज़्यादा उंगली डालने लग गया है, तो उसके लिए तीथर मंगवाया है। अच्छा है, मतलब काफ़ी सॉफ्ट है। और ये जो है ना ये दाने से बने हुए हैं, उसके जो मसूड़ों को ना बहुत आराम मिलेगा इससे, अच्छा लग रहा है ना। गर्मी बहुत हो रही है, मैं बहुत तेज़ वाली मुझे नींद आ रही है। और आज जो है ना छुट्टी भी है, फिर भी मुझे मैं सोच रही थी कि थोड़ा सा जल्दी मतलब थोड़ा सा लेट सोऊंगी, बट नहीं सो पाई। और मैं उठी मैं उठ गई थी साढ़े पाँच बजे। और साढ़े पाँच बजे भी उठी क्यों? आ, सामान के लिए, क्योंकि हमारा जो कल था ना सामान जो हम मंगवाते हैं ऑनलाइन ना ओटीपी से ना, तो वो कोई ले गया, जो हमें लगा शायद डिलीवर नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। तो मेरे हस्बैंड ने फ़ोन किया था, जो देकर गया था ना वो, उनको फ़ोन किया तो उन्होंने बोला कि मैं तो डिलीवर कर कर चला गया हूँ। तो वो रखने से पहले, मतलब रखने से पहले गेट के पास तो फ़ोटो ले लेते हैं, तो उन्होंने फ़ोटो भी लिया, हमारा ही घर था, तो उन्होंने स्क्रीनशॉट करके उन्होंने भेजा, तो मतलब था कि हाँ भाई वो था, दे दिया है। हमारे जो साथ वाले जो है ना उनको भी मैंने पूछा तो कहते हैं कि जब हमने अपना सामान उठाया ना तो आपका सामान यहाँ पर रखा हुआ था, ऐसे करना। एक्चुअली क्या है ना कि हमने ना आने के लिए उसके लिए मतलब चीज़ें मंगवाई थी, तो इसलिए वो पता नहीं कौन उठा के ले गया। और जिनको हमने फ़ोन किया था ना, जो डिलीवर ले करके गया था, तो उन्होंने बताया कि ना मुझे ना तीन चार बार ये कंप्लेंट भी आ चुकी है कि आप मतलब सामान नहीं मतलब सामान नहीं लेकर आए हो। तो <clears throat> उन्होंने वो भी यही कह रहे थे कि जब चेक वेक किया होगा कैमरे में, तो जो मेड होती है ना वो ले गई उठाकर। इसलिए आज जो है ना मुझे ओटीपी की वजह से थोड़ा जल्दी से उठना पड़ा। बताओ दिन दहाड़े जो है ना ऐसी चोरी हो जाती है। सुबह सुबह का ही टाइम था, ज़्यादा टाइम नहीं था, क्योंकि जब वो आते हैं ना तो छः बजे करीब आते हैं देने के लिए, तो छः बजे टाइम होता है। और जब भी जैसे ही वो रख के चले जाते हैं ना तो वो भी आ जाता है, आ, क्या कहते हैं, मैसेज आ जाता है कि डिलीवर हो गया है।
इसलिए पता नहीं कौन लेके चला गया। पूरा ऊपर से लेके नीचे तक सीढ़ियाँ देख ली कि कोई अगर इतना समझदार बंदा होगा तो उससे लिफ्ट से तो जाएगा नहीं, क्योंकि लिफ्ट में कैमरे लगे हुए हैं। तो हमें लगा शायद सीढ़ी से गया होगा, कहीं यहाँ वहाँ रख दिया हो, पर पता नहीं कौन लेके गया। तो इसलिए जो है ना, मैंने कहा आज मैं चेक करूँगी, आज मुझे चोर को पकड़ना है रंगे हाथों, इसलिए मैं देखती रही। सामान रखा रखा हुआ भी था, तो मैं थोड़ा सा गेट खुला हुआ था, तो मैंने जो कैमरा होता है ना, फ़ोन जो होता है, फ़ोन का कैमरा ऑन कर दिया था, वीडियो बना के कोई आएगा तो आ ही जाएगा वीडियो में, बट एक घंटा हो गया नहीं आया कोई, फिर मुझे लेकर ही आना पड़ा। फिर ये था, उठ गया युवान। और मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही है क्योंकि ये सोया था अभी, मैं इसको दोबारा सुला कर आती हूँ, फिर मैं मिलती हूँ, फिर मैं सीधा शाम को ही मिलती हूँ <coughs> क्योंकि नींद मुझे बहुत तेज़ आ रही है। उठ गया, चलिए मिलेंगे शाम को।
आज जो है ना मैंने अपना task पूरा कर लिया, सुबह से लेकर शाम तक जो है ना मैंने साड़ी जो है ना वेयर की है। और अभी शाम का टाइम भी हो चुका है, I think साढ़े पाँच हो रहे हैं। तो मैं बस चाय बना के बैठी हूँ। मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो गया है। तो फ्रेंड का फ़ोन आया था तो उसने बोला कि बाहर चलते हैं, गोलगप्पे खाकर आते हैं कि मौसम अच्छा हो रहा है। और आरना भी बोल रही थी कि मम्मी पार्क चलो, तो युवान को भी लेकर पार्क गई थी। और थोड़ी सी यहाँ पे हमारे ना सैटरडे मार्केट लगती है, तो वहाँ भी गई थी मैं। वहाँ से मुझे सब्ज़ी वगैरह वो थी वो लेकर आनी थी। और मैंने सोचा कि चलो मैं ना अब मार्केट जाऊँगी, सैटरडे मार्केट में जाना है मुझे, तो मैं साड़ी में चल नहीं पाऊँगी और साथ में युवान को भी लेकर जाऊँगी, तो मैंने ना साड़ी चेंज कर ली थी। और मैं गई थी ऐसे कोई छः बजे के अराउंड गई थी। अब कोई सामान लेने जाते हैं तो थोड़ा सा लेट हो ही जाते हैं, तो बस सामान वामान लेकर आई, फिर खाना बनाया, आरना को खिलाया, युवान को दूध पिलाया, तो दोनों को सुला दिया था।
इसको अलग ना भैया आप ना कच्चा वाला सेक के मत लेना, क्योंकि पिछली बार आपने जलेबी में कच्चा सेक दिया था, खाने में मजा नहीं आता।
और जब मैं मार्केट, फिर से मैं मार्केट गई थी क्योंकि जलेबी खाने का मन कर रहा था, तो फिर जलेबी लेकर आए थे। गरम-गरम होती है और बारिश आ रही थी थोड़ी-थोड़ी, और ऐसे वाले मौसम में ना पकौड़े, जलेबी, चाय तो अच्छी लगती है। तो दोनों सो चुके हैं, टाइम हो रहा था साढ़े नौ, और जब मैं बाहर गई थी तभी मैंने साड़ी को उतार दिया था। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं पर ही मैं एंड करती हूँ।
लगाओ।
I hope पसंद आया होगा, और थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.